नमस्कार, स्वागत है आपका NewZ World India में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। नजर डाल लेते हैं खास खबरों पर। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मोतीलाल वोरा का तिरानवे साल की उम्र में निधन हो गया। फोर्टिस एस्कॉर्ट अस्पताल में उन्होंने आखिरी सांस ली। वोरा ने एक दिन पहले ही अपना जन्मदिन मनाया था। बताया जा रहा है कि मोतीलाल वोरा को दो दिन पहले ही अस्पताल में भर्ती कराया गया था। इससे पहले वो कोविड 19 से संक्रमित भी हुए थे। उस वक्त उनका इलाज एम्स दिल्ली में किया जा रहा था। इलाज के बाद वो ठीक हो गए थे और अस्पताल से डिस्चार्ज हो चुके थे। मोतीलाल वोरा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री और उत्तर प्रदेश के राज्यपाल भी रह चुके हैं। मोतीलाल वोरा गांधी परिवार के बेहद करीबी थे। मोतीलाल वोरा लंबे समय तक कांग्रेस के कोषाध्यक्ष की जिम्मेदारी संभालते रहे, लेकिन साल 2018 में बढ़ती उम्र का हवाला देते हुए राहुल गांधी ने मोतीलाल वोरा से कोषाध्यक्ष की जिम्मेदारी लेकर अहमद पटेल को दे दी थी। एक ओर कोरोना वायरस के खिलाफ वैक्सीन आने की उम्मीद जगी है तो दूसरी ओर कोरोना के एक नए रूप से चिंता बढ़ गई है। ब्रिटेन में कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन सामने आया है जो काफी खतरनाक है। इसके बाद यूरोप के कई देशों ने यूके आने वाली सभी फ्लाइट्स पर रोक लगा दी है। इसी कड़ी में भारत सरकार ने भी ब्रिटेन से आने वाली फ्लाइट्स पर 31 दिसंबर तक रोक लगा दी है। फ्लाइट्स पर बैन का समय आज रात 12 बजे से शुरू होगा। उससे पहले आने वाली फ्लाइट्स के हर पैसेंजर के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट अनिवार्य कर दिया गया है। भारत सरकार की ओर से ट्वीट करके बताया गया कि ब्रिटेन में मौजूदा स्थिति को देखते हुए भारत सरकार ने निर्णय लिया है कि 31 दिसंबर 2020 तक ब्रिटेन से भारत आने वाली सभी उड़ानों को निलंबित कर दिया गया है। यह निलंबन आज रात 12 बजे से शुरू होगा। उससे पहले आने वाले लोगों के लिए आरटीपीसीआर परीक्षण अनिवार्य कर दिया गया है। फ्लाइट्स को बैन करने की मांग दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने की थी। केजरीवाल ने आज ट्वीट करके लिखा था कि यूनाइटेड किंगडम में कोरोना के नए स्ट्रेन से हलचल है और वो सुपर स्प्रेडर के तरह काम कर रहा है। ऐसे में भारत सरकार को यूके की सभी फ्लाइट्स को बैन कर देना चाहिए। वहीं राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपने ट्विटर पर लिखा था कि यूनाइटेड किंगडम में कोरोना वायरस की नई स्ट्रेन की खबर चिंताजनक है। भारत सरकार को इस मामले में तुरंत एक्शन लेना चाहिए। यूके और अन्य यूरोपियन देशों से आने वाली फ्लाइट्स को तुरंत बैन कर देना चाहिए। उत्तर भारत में सर्दी का प्रकोप जारी है। पहाड़ों पर हुई बर्फबारी के कारण मैदानी इलाकों में ठंड बढ़ गई है। जम्मू कश्मीर और Himachal Pradesh में ज्यादातर स्थानों पर तापमान शून्य से नीचे चल रहा है। वहीं दिल्ली में इस मामले में सबसे ज्यादा कम तापमान दर्ज किया गया। मौसम विभाग के मुताबिक बर्फ से ढके पश्चिमी हिमालय क्षेत्र से चलने वाली बर्फीली हवाओं के कारण शहर में ठंड का प्रकोप बरकरार है और अगले पांच से छह दिन तक न्यूनतम तापमान करीब पांच डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद है। कश्मीर में विभिन्न स्थानों पर न्यूनतम तापमान में रविवार को थोड़ा सुधार हुआ, लेकिन घाटी में रात में पारा शून्य से नीचे लुढ़क गया। लाहौल स्पीति का प्रशासनिक केंद्र केलांग राज्य में सबसे ठंडा स्थान बना हुआ है, जहां तापमान शून्य से नीचे 11 डिग्री तक लुढ़का हुआ है। केलांग, कालपा, मनाली और मंडी में पिछले 24 घंटे में तापमान शून्य से नीचे रहा। लाहौल स्पीति में सर्दी की वजह से घाटी के कई इलाकों में पानी की लाइनें, चंद्रभाग नदी समेत कई जलाशय में पानी जम गया।
महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धवठाकरे ने एक ऐलान किया है कि राज्य में अगले छह महीने तक मास्क पहनना अनिवार्य रहेगा। कोरोना वायरस संबंधी कई विशेषज्ञों ने सलाह दी है कि राज्य में दोबारा से लॉकडाउन लगा देना चाहिए या Night Curfew लगा देना चाहिए, पर हमारी सरकार अभी ऐसा नहीं करना चाहती। महाराष्ट्र कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाले राज्यों में से एक है। इससे निपटने के लिए सरकार भी अपनी कोशिशें कर रही है। सोशल मीडिया पर अपनी बात रखते हुए मुख्यमंत्री ठाकरे ने लोगों से अपील की कि नए साल के सेलिब्रेशन के समय कोरोना से जुड़ी एहतियात बरतें। हालांकि राज्य में कोरोना की स्थिति नियंत्रण में है, लेकिन अभी भी स्थिति पूरी तरह कंट्रोल में नहीं है। पाकिस्तान सरकार ने फर्जी दस्तावेजों के आधार पर विमान उड़ान को लेकर 50 पायलटों का लाइसेंस रद्द कर दिया है और प्रशासन इस बात की जांच करने में लगा है कि उन्होंने गलत तरीके से प्रमाण पत्र कैसे हासिल किए। लेकिन सवाल ये उठता है कि इतने लंबे समय से ये पायलट विमान कैसे उड़ा रहे थे। पाकिस्तान के नागर विमानन प्राधिकरण ने यह शीर्ष अदालत को जानकारी दी थी। फर्जी लाइसेंसों का मुद्दा इस साल 22 मई को कराची में पाकिस्तान एयरलाइंस के विमान के त्रासद हादसे की पृष्ठभूमि से उठा था। इस हादसे में करीब सत्तानवे लोगों की जान गई थी। पाकिस्तान के विमानन मंत्री गुलाम सरवर खान के मुताबिक देश के सक्रिय 860 पायलटों में 260 के पास या तो फर्जी लाइसेंस है या उन्होंने परीक्षा में गड़बड़ी की। उनके नाम इसलिए सार्वजनिक किए गए ताकि पाकिस्तान से बाहर काम करने वाले अन्य पायलटों के बारे में नकारात्मक धारणा ना बने। फिलहाल खास खबरों में इतना ही। जुड़े रहिए Newz World India के साथ। धन्यवाद।